सो हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है integration. Integration में हमने पिछले इस वीडियोज़ में देखा था प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे। प्रॉपर्टी हमने थ्री देख ली थी उसमें। अब इस लेक्चर में हम देख रहे हैं प्रॉपर्टी फोर्थ। जब प्रॉपर्टी फोर्थ है मेनली क्या है कि ये जो माइनस ए है, ये जो माइनस ए है जो लोअर लिमिट में है, इसको integration का कहाँ तक करना है, ए तक। तो सिंपली जो फंक्शन है उसको सिंपली क्या है ऐसे सॉल्व कर सकते हैं कि ज़ीरो से ए तक सॉल्व कर सकते हैं। फंक्शन के साथ कभी एक्स डाल देंगे और क्या करेंगे फंक्शन के साथ कभी माइनस एक्स डाल, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं सिंपली। और क्या कर सकते हैं कि जब हमारे पास पता करना पड़ेगा कि फंक्शन ऑड है कि इवन है, ठीक है। अगर जब भी हम क्या करते हैं फंक्शन के अंदर नेगेटिव डालते हैं माइनस एक्स, तो वो एक्स आ जाता है, वो फंक्शन क्या हो जाता है इवन। और इवन जब आएगा तो कुछ क्वेश्चन को ऐसे फॉर्म करा के आगे सॉल्व करेंगे। अगर जब फंक्शन के अंदर मैं माइनस एक्स डालता हूँ और वो माइनस एक्स आ जाता है तो वो फंक्शन हो जाएगा ऑड, और ऑड का ज़ीरो ज़ीरो आंसर आ जाएगा, ठीक है। सिंपली यानी कि हमें इसमें देखना होता है कि कौन सा फंक्शन ऑड है, कौन सा फंक्शन इवन है। इवन है तो कुछ ऐसे सॉल्व करेंगे, अदरवाइज़ क्या ऑड आएगा तो हम ऐसे मतलब उसका आंसर ज़ीरो हो जाएगा। मेरे पास कुछ क्वेश्चन है, उसके थ्रू हम देख लेते हैं कि integration करना है माइनस पाई बाई फोर से लेकर पाई बाई फोर तक sine inverse x d x. मैं सिंपली क्या करूँगा, जो भी फंक्शन है हमारे पास उसमें तो क्या करूँगा मैं, ये हमारा फंक्शन साइन इनवर्स हमारा फंक्शन है इसमें, ठीक। इसके अंदर मैं क्या करूँगा माइनस एक्स डाल दूँगा। जब मैं माइनस एक्स डालूँगा साइन के अंदर तो सिंपली क्या करेगा, साइन एक्स ये माइनस को बाहर लेकर आ जाएगा, यानी कि साइन इनवर्स एक्स, यानी कि ये फंक्शन क्या हो गया, माइनस आ गया, माइनस आ गया, इसका मतलब क्या है कि हमारा फंक्शन क्या हो गया, ऑड हो गया। और ऑड का आंसर integration क्या होगा, ऑड का integration हमारा सिंपली क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि एक और क्वेश्चन ले सकता हूँ, उसमें सिंपली देखना है कि इसमें ऑड है कि इवन, हमारा सिंपली ऑड आ रहा था तो सिंपली क्या कर आंसर हमारा ज़ीरो। एक और हमारे पास के integration करिए माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू तक three x cos four x d x. Simply मैं क्या करूँगा कि जो भी हमारा फंक्शन है, फंक्शन के अंदर मैं क्या करूँगा माइनस एक्स डाल दूँगा, ठीक है। माइनस एक्स जब डालूँगा तो क्या बनेगा, सिंपली देख लेते हैं कॉस फोर एक्स। और सिंपली देखिए जब मैं इसमें डालूँगा ये क्या बनेगा, माइनस एक्स बन जाएगा, माइनस एक्स क्यूब है क्योंकि, और कॉस तो अपना कंज्यूम कर देगा, तो हमारा पास कुछ ऐसा हो जाएगा। यानी कि ये भी पता चल गया कि जो हमारा फंक्शन है वो क्या हमारा, ये भी हमारा फंक्शन हमारा ये भी फ़ंक्शन क्या है? ऑड फ़ंक्शन, तो इसका integration क्या हो जाएगा? सिंपली हमारा इसका integration हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। जब भी पता चले कि इसका integration क्या है, मतलब इसका जो फ़ंक्शन है वो ऑड या इवन है, सिंपली हम इसको कंसीडर कर सकते हैं कि इस, इसका आंसर ज़ीरो इवन है, तो अदरवाइज हम इसका सॉल्व करेंगे। इवन है तो क्या करेंगे, एक हम क्वेश्चन ले लेते हैं इसका इवन का, कि इवन है तो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक क्वेश्चन है जिसमें क्या आएगा कि इस बार फ़ंक्शन इवन आ जाएगा सिंपली, ठीक है। तो हमारा integration क्या है कि माइनस पाई से लेकर पाई तक integration किसको करना है, sine A x plus cos B x का होल स्क्वायर को integration करना है। सिंपली देखो जब जब हम इसे इसको सॉल्व करेंगे फ़ंक्शन के अंदर जब डालेंगे minus x sine A minus x plus cos B minus x, इसमें जब मैं पुट करूँगा सिंपली का साइन क्या होगा, साइन का जो माइनस है बाहर आ जाएगा, साइन ए एक्स और कॉस क्या कंज्यूम करता है, कॉस बी एक्स आ जाएगा। यानी कि इसमें हम पता नहीं लगा पाएँगे कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है फ़ंक्शन। सिंपली इसमें इसको क्या सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा ए, इसको मान लेंगे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, सिंपली इसको ओपन कर देंगे, उसके बाद इसको आगे ले जाने की कोशिश करेंगे। क्योंकि देखिए इसमें, इसमें क्या है, एक तो फ़ंक्शन क्या है पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है, एक फ़ंक्शन पॉजिटिव आ रहा है, तो कुछ कंसिडर नहीं कर सकते कि ऑड है कि इवन है। सिंपली क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेंगे हम कि sine A square plus sine A square plus B square minus plus two A B आ जाएगा। तो sine sine A square plus B square, इसका क्या करना पड़ेगा हमें, integration करना है, और जो हमारा प्लस टू है उसको भी हम सेपरेट कर देंगे माइनस पाई से लेकर पाई तक, और two sine A x cos B x आ जाएगा सिंपली, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। अब देख लेंगे ये फ़ंक्शन ऑड है कि इवन है। सिंपली क्या करूँगा, फ़ंक्शन के अंदर मैं क्या पुट करूँगा, माइनस एक्स पुट करूँगा। हमारा फ़ंक्शन ये है sine square A x minus x plus cos square B minus x. जब साइन ए स्क्वायर करोगे तो क्या सिंपली जो भी इसका स्क्वायर करेंगे वो पॉजिटिव में sine sine A x plus ये तो ऑलरेडी कंज्यूम कर जाएगा और उस पर से क्या स्क्वायर है तो सिंपली कॉस बी एक्स हो जाएगा। यानी कि ये फ़ंक्शन कैसा हो गया, हमारा फ़ंक्शन हो गया इवन फ़ंक्शन, ठीक है। तो सिंपली इसको क्या करेंगे, आगे लेके जाएँगे, इसका आंसर ज़ीरो नहीं होगा। लेकिन इस फ़ंक्शन को देख लेते हैं, ये हमारा क्या होगा, इवन फ़ंक्शन हो गया। इसको और आगे हम सॉल्व करेंगे। इसका देख लेते हैं फ़ंक्शन के जो भी फ़ंक्शन उसके अंदर क्या करूँगा, माइनस एक्स डाल के देख लूँगा, ठीक है। सिंपली जब मैं फ़ंक्शन के अंदर क्या डालता हूँ, माइनस एक्स डालता हूँ, तो two sine A minus x cos B minus x, simply क्या होगा, ये जो माइनस हमारा क्या है बाहर आ जाएगा, यानी two sine A x plus cos B x. ये फंक्शन कैसा होगा हमारा, फंक्शन हो गया हमारा ऑड फंक्शन हो गया। जब ऑड फंक्शन हो जाता है क्या है इसका आंसर इंटीग्रेशन कितना होगा, ज़ीरो। यानी कि सिंपली हमें इसको सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। इंटीग्रेशन क्या है, माइनस पाई से लेकर पाई तक इंटीग्रेशन करना है और इसका इंटीग्रेशन करना है sine sine square A x plus cos square B x का इंटीग्रेशन हमें करना है, ठीक है। और देखिए जब मैंने क्या करा, इसका इंटीग्रेशन करना था, सिंपली क्या करेंगे, जो हमारे पास ये फॉर्मूला है इसके बेस पे, यानी इवन इवन आ रहा है तो इसके बेस पे हम इसको ओपन कर लेंगे, क्वेश्चन को हम इस ऐसे फॉर्म कर लेंगे, यानी कि टू टू आ जाएगा, इंटीग्रेशन में क्या आएगा, जीरो से लेके पाई आ जाएगा। उसके बाद sine square A x plus cos square B x का इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो सिंपली क्या कर सकता हूँ कि मैं ये जो साइन स्क्वायर ए एक्स है इसका फॉर्मूला क्या है कि टू तो हमारा एज it is रहेगा और ये पाई इसको मैं ओपन कर लूँगा फॉर्मूले के through, sine square one minus cos two A x हो जाएगा, ठीक है। टू ए एक्स आ जाएगा अपॉन में टू हो जाएगा, प्लस इसको क्या ओपन कर सकता हूँ कि one plus cos square B x upon में टू हो जाएगा और इसका इंटीग्रेशन करना है सिंपली, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इसका जो टू है इसको मैं कॉमन लेकर क्या कर सकता हूँ, इससे कट कैंसिल आउट कर सकता हूँ मैं सिंपली, यानी ये ये टू टू कैंसिल हो गया, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि वन प्लस वन टू हो गया, हमारा इंटीग्रेशन कितना से जीरो से पाई बाई तक चल रहा, पाई तक चल रहा था। और इसका क्या हमारे पास ये है कि minus cos two A x plus cos two B x, इसका इंटीग्रेशन करना है, यानी कि क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, और इसका इंटीग्रेशन हो गया साइन टू ए एक्स, और जो नीचे है इस एक्स के साथ जो भी कोफिशिएंट है उसका सिंपली क्या करते हैं नीचे लिख देते हैं, प्लस इसका इंटीग्रेशन करना जाए sine sine two B x, और जो भी एक्स के साथ कोफिशिएंट उसको सिंपली हम नीचे लिख देंगे, ठीक है। तो और उसके साथ क्या लिखेंगे कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, सिंपली ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। कि जब हमारा ऑड आया तो आंसर सिंपली ज़ीरो लिख दिया, जब इवन आया तो क्या करें इसको हमने सॉल्व करें यहाँ तक, ठीक है। और देखिए हमने प्रॉपर्टी के प्रॉपर्टी फोर्थ के बेस पे हमने क्वेश्चन सॉल्व करा है। अब क्या कर सकते हैं कि हमारे पास प्रॉपर्टी दो और पड़ी है, उसको हम उसके थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास प्रॉपर्टी एक और है, जो प्रॉपर्टी हम उसको फिफ्थ मान सकते हैं सिंपली।
कि प्रॉपर्टी फिफ्थ है, जो प्रॉपर्टी फिफ्थ में क्या कहता है कि जो प्रॉपर्टी फिफ्थ है ए से बी तक इंटीग्रेशन करना है कोई भी फंक्शन को, ठीक है। तो सिंपली अगर ए से बी हम फंक्शन लिमिट को रखेंगे और जो भी फंक्शन है उसको एक बार प्लस कर लेंगे और एक्स से माइनस कर देंगे और सिंपली ऐसे कंसिडर करते हुए अपने आंसर को लेकर जाएंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ जिसमें इसी प्रकार से कुछ करना है हमें, ठीक, कि जैसे हमारे पास क्वेश्चन है कि जैसे ए से बी तक इंटीग्रेशन करना तो सिंपली क्या करेंगे, ए और बी को प्लस कर देंगे, माइनस एक्स रख लेंगे। तो सिंपल एक क्वेश्चन हमारे पास है कि क्वेश्चन है कि इंटीग्रेशन करिए वन से लेकर टू तक और अंडर रूट एक्स अपॉन में under root x plus three under root x d x का इंटीग्रेशन करिए। क्या करें, इस ए से बी तक करना है, ए से बी, ए तो ए से बी सॉल्यूशन में क्या आएगा, ए से बी आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात, ए से बी आएगा, सिंपली लिख देता हूँ ए से बी, और उसके बाद क्या करना, इन दोनों को ऐड करना ही करना, करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि माइनस अंडर रूट थ्री और ये हमारा एक्स चल ही रहा था ऐसे, ठीक है, यानी टू प्लस थ्री हो जाएगी और माइनस एक्स से सब ट्रैक कर देना था सिंपली, ठीक है। और डी एक्स तो हमारे साथ में चल ही रहा है और नीचे वाले के साथ भी, भी ऐसा कर देंगे, क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स हो जाएगा और इसके साथ क्या होगा देखिए इसका प्लस थ्री तो हमारा है ही, लेकिन माइनस इसके साथ करना है माइनस थ्री माइनस एक्स, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, ये पॉजिटिव बन जाएगा सिंपली, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, इसके अंदर हमने पुट कर दिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको सॉल्व कर सकता हूँ। इसको सॉल्व करने पे क्या आएगा कि इंटीग्रेशन, इसको सॉल्व करने पे क्या आएगा, ए से बी तक हमारा लिमिट हो गया, इसको under root three minus x हो जाएगा और इसके अंदर थ्री माइनस एक्स आ जाएगा, प्लस ये कितना आ जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी थ्री पॉजिटिव थ्री और ये कितना कैंसिल आउट के बन जाएगा under root x d x integration. इसको इक्वेशन नंबर सेकंड मान लेता हूँ और जो हमारे क्वेश्चन में थी इसको मैं सिंपली इक्वेशन नंबर सेकंड मान सकता हूँ, ठीक है। इस इक्वेशन को मैंने फर्स्ट मान ली, जो पहला हमारा क्वेश्चन ही था उसको हमने इक्वेशन फर्स्ट मान ली और फिर हमने इसमें कुछ ये वाली प्रॉपर्टी लगाई सिंपली, उसके बाद वैल्यू पुट करा, उसके बाद ये इक्वेशन हमारे पास टू आ गई, टू सेकंड इक्वेशन है। उसके बाद क्या करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे सिंपली फर्स्ट एंड सेकंड को, ठीक है। अब देखिए जब फर्स्ट और सेकंड को, ये तो आई था ना, ये सब किसी के बराबर होता है, आई के बराबर होता है, ये भी आई के बराबर है। सिंपली इन दोनों को ऐड करेंगे तो इधर क्या आ जाएगा, टू आई आ जाएगा, ठीक है। और जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या होगा, देखिए सिंपली क्या होगा, जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा कि इंटीग्रेशन क्या है, ए से बी रहेगा हमारा इंटीग्रेशन, सॉरी ए से बी, सॉरी सॉरी ये क्या है हमारा, हमारा वन वन है और ये हमारा टू है, वन है और ये हमारा टू है, तो वन है और ये हमारा टू है, ठीक है। सॉरी, एक्चुअली मैंने इस फॉर्मूले के बेस पे करता, फॉर्मूला ही पुट करते चले गया। इंटीग्रेशन वन से लेकर टू तक है, यानी कि मैं इसको इन दोनों को ऐड करूँगा, इसकी इक्वेशन और इसकी ऐड इक्वेशन को, तो under root x plus under root three x minus x d x, और नीचे वाला जो भी सिंपल उतार लेंगे कि अंडर रूट थ्री एक्स कितना, under root three x plus under root x, और देखिए ये दोनों सिंपल सेम हो गया, यानी कि one two I equal to कितना हो जाएगा, इंटीग्रेशन हमारा वन से लेकर टू तक था, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको इन सबको कैंसिल आउट करके यहाँ पे वन लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा कि वन का टू आई तो हमारे पास था ही, इसका इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा, और जो भी हमारा लिमिट है अपर लिमिट टू हो गई, लोअर लिमिट थ्री हो गई। सिंपली टू आई एक्स की जगह मैं टू डालूंगा, माइनस वन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा वन टू आई, और सिंपली हमारी आई की वैल्यू क्या हो जाएगी हाफ, ठीक है। तो हमारा ये था कि कुछ प्रॉपर्टी के बेस पे हमने प्रॉपर्टी फिफ्थ के बेस पे क्या करना है कि जो भी हमारी लिमिट होती है अपर लिमिट और लोअर लिमिट उसको सम करके यहाँ पे करना लिखना पड़ता है उसको, और कुछ इक्वेशन सेकंड बनानी पड़ती है उसके लिए, और जो हमारा क्वेश्चन होता है उसको सिंपली क्या कर देते हैं इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, उसके बाद लास्ट में हम उसको ऐड कर देते हैं। ऐड करने के बाद कुछ हमारा ऐसा एक्सप्रेशन हमें मिल जाता है, ठीक है। इसमें क्या कर सकता हूँ कि मैं एक और क्वेश्चन ले सकता हूँ जिसमें थोड़ा सा मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, हमें मैनिपुलेट करना पड़ेगा करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि एक क्वेश्चन है मेरे पास कि इंटीग्रेशन करना है, इसमें भी इंटीग्रेशन क्वेश्चन में करना है कि पाई बाई सिक्स है, पाई बाई सिक्स और ये पाई बाई थ्री, इंटीग्रेशन क्या करना है कि one upon d x, one d x integration करना one plus under root cot x को इंटीग्रेट करना। तो मैं क्या कर सकता हूँ इसमें कुछ मैनिपुलेट कर सकता हूँ, सिंपली इसको थोड़ा सा इजी बना सकता हूँ कि ज़ीरो से इंटीग्रेशन क्या है, ज़ीरो से पाई बाई सिक्स है और इधर पाई बाई थ्री है, ठीक है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ one upon one d x तो ऊपर है, ठीक है। इसको क्या लिख सकता हूँ कॉस एक्स साइन एक्स मैं सिंपली लिख सकता हूँ, ठीक है। अब मैं करूँगा इसका एलसीएम ले लूँगा कि पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री है, इसका मैं एलसीएम ले लूँगा तो कितना साइन प्लस कॉस, और इस साइन को मैं अगर ऊपर भेज दूंगा साइन और डी एक्स को, इसको क्या करना अब हमें इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो देखिए इसको क्या मान सकता हूँ मैं, इक्वेशन फर्स्ट मान सकता हूँ। इक्वेशन फर्स्ट इसको नहीं माना क्योंकि थोड़ा सा ये कॉम्प्लेक्स था, इसको सिंपलीफाई कर दिया मैंने, तो थोड़ा ऐसे इजी तरीके से बना दिया और इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लूँगा, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि जो हमने पिछला फॉर्मूला देखा उसी के बेस पे अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करना हूँ कि जो भी हमारा लिमिट है pi by six, pi by three है, पाई बाई थ्री, ठीक है, पाई बाई थ्री है और पाई बाई सिक्स है, इन दोनों का हमें क्या करना पड़ेगा कि ऐड करना पड़ेगा सिंपली, ठीक है। और सिंपली क्या कर देखो, देखो मैं क्या करूँगा कि इन दोनों को ऐड कर दूँगा। इन दोनों लिमिट के ऐड करने पे क्या आएगा कि हमारे पास पाई बाई टू सिंपली आ जाएगा। पाई बाई टू में से माइनस कर देंगे एक्स, इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा मैं, और जो नीचे वाला है सेम एज it is करूँगा कि जो भी है फंक्शन उसके साथ क्या करूँगा, upper limit plus lower limit को ऐड कर दूंगा तो हमारे पास पाई बाई टू आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद अब क्या था कॉस, कॉस के साथ भी यही प्रोसेस करेंगे कि pi by two minus x d x का इंटीग्रेशन, ये इक्वेशन नंबर हम इसको सेकंड मानेंगे। उसके पहले क्या कर लेंगे कि इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक के बेस पे कि इसका फंक्शन क्या होगा और इसका साइन क्या होगा। तो pi by six pi by three. अब देखिए साइन अंडर रूट क्या आता है, पाई बाई टू पे क्या होगा, साइन क्या होगा, चेंज हो जाएगा, यानी कि इसका फंक्शन कितना हो जाएगा कॉस, इसका फंक्शन किसमें चेंज हो जाएगा कॉस में, लेकिन ये पॉजिटिव रहेगा कि नेगेटिव, यानी कि pi by pi by minus two, यानी कि हमारे पास किसमें आ गया क्वाड्रेंट फर्स्ट में आ गया। तो सिंपली क्या कॉस का होता है पॉजिटिव होता है, तो सिंपली पॉजिटिव हम यहाँ पे कंसिडर कर लिया। अब देखिए क्या होगा, इसका भी क्या होगा कॉस हो जाएगा। ये भी कौन से एंगल में जा रहे हैं, ये एंगल कौन से क्वाड्रेंट में जा रही है, क्वाड्रेंट में जा रहा है, ये क्वाड्रेंट नंबर फर्स्ट में आ रहा है, यानी पॉजिटिव रहेगा। और पाई बाई टू पे हमारा जो फंक्शन है चेंज हो जाएगा। उसी तरह क्या होगा सेम एज it is इसमें भी होगा कि फंक्शन हमारा चेंज हो जाएगा। अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रहा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में चेंज नहीं होगा सिंपली, ठीक है। इसको इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। अब उसके बाद करेंगे equation, equation first and second को प्लस कर देंगे, ठीक है। ये किसके बराबर होता है, आई के बराबर होता है, ये भी आई के बराबर है, तो सिंपली ऐड करूँगा तो टू आई बन जाएगा। और इधर का क्या होगा हमारे पास सिंपली ऐड हो जाएगा, ये सब ऐड हो जाएगा, यानी कि ये और ये ऐड हो जाए, यानी यानी cos x plus under root sine x upon में ये ये दोनों सेम है, तो cos x plus sine x d x को इंटीग्रेशन यानी सिंपली ये वन बन जाएगा। और हमारा क्या था, पाई बाई सिक्स से लेके पाई बाई थ्री तक, तो ये हमारा वन हो गया, यानी कि इंटीग्रेशन करना पड़ेगा पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री को वन, और इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन हमारा क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और इसका pi by six pi by three, और ये किसके इक्वल था, टू आई के, और इसका इसके बाद सिंपली क्या करेंगे, pi by three minus pi by six करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसको सिंपली माइनस करेंगे तो पाई बाई हमारा कितना हो जाएगा, पाई बाई सिक्स आ जाएगा, ठीक है। और पाई बाई सिक्स किसके, two pi two i equal to pi by six है, ठीक है। तो सिंपली क्या हो जाएगा, आई हमारा कितना आ जाएगा, इसको नीचे लेकर आ जाऊँगा pi by pi by twelve हो जाएगा, सिंपली कितना हो जाएगा, पाई बाई ट्वेल्व, ठीक है। यानी कि हमने तो क्या देखा कि जो हमारी प्रॉपर्टी फिफ्थ उसके बेस पे हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। कि इसमें सिंपली क्या करना होता है कि जो भी हमारा लिमिट है उसको प्लस कर देंगे और माइनस से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, उसके बेस पे ये प्रॉपर्टी थी जिसको हमने सॉल्व किया है, ठीक है। और हमारे पास एक लास्ट प्रॉपर्टी, इसमें क्या करना पड़ता है कि वो भी कुछ ऐसी प्रॉपर्टी है, लेकिन इसमें क्या होगा कि उसमें प्रॉपर्टी सिक्स्थ में क्या होगा, प्रॉपर्टी सिक्स्थ किसको भी क्या कंसिडर, ज़ीरो से टू ए तक कोई फंक्शन है, इसको इंटीग्रेशन करना, तो सिंपली इसको क्या मैं क्या कर सकता हूँ कि ज़ीरो से ए और इस फंक्शन में क्या करेंगे, यानी प्रॉपर्टी हमारे पास कुछ ऐसी है, और इसका अदरवाइज़ क्या करेंगे हम कि टू ज़ीरो से a function d x if जो function two a x two minus x equal to, otherwise क्या होगा हमारा, if the function two a minus x कितना हो जाएगा हमारा ई वन। यानी इसमें भी देखना है कि जब हमारे पास कुछ ऐसा आता है इंटीग्रेशन टू से लेकर टू ए, तो इसमें क्या करेंगे, सिंपली इसको हाफ कर देंगे, ज़ीरो से ए तक जो भी फंक्शन होगा उसके अंदर क्या करेंगे, इस फ़ंक्शन को एज it is लिख देंगे पहले फ़ंक्शन को, उसके बाद क्या करेंगे, जो भी ये फ़ंक्शन उसमें से माइनस, ये जो लिमिट है अपर लिमिट से माइनस कर देंगे एक्स। अदरवाइज़ क्या करेंगे कि इसमें इसको देख लेंगे कि ऑड है कि इवन यानी इवन फ़ंक्शन है कि ऑड फ़ंक्शन है। अगर मैं क्या करता हूँ फ़ंक्शन के अंदर माइनस एक्स डालता हूँ तो वो एक्स आ जाता है, तो इवन फ़ंक्शन हो जाएगा। तो इवन फ़ंक्शन जब होगा तो इसको हम ऐसे सॉल्व करेंगे। अदरवाइज़ मैं माइनस एक्स डालता हूँ और वो फ़ंक्शन क्या दे देता है, एक्स देता है माइनस एक्स, तो वो इवन फ़ंक्शन, इवन फ़ंक्शन के लिए हमारा ज़ीरो हो जाएगा। अदरवाइज़ क्या होगा, वो इसको हम इवन के इवन के लिए ऐसे सॉल्व करेंगे और ऑड के लिए हम हमारा क्या हो जाएगा, आंसर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। सिंपली कुछ नहीं करना है, जैसे प्रॉपर्टी फोर्थ थी उसकी तरह कुछ सेम है, ठीक है। लेकिन इस उसमें क्या था, प्रॉपर्टी फोर्थ में हमारे पास प्रॉपर्टी फोर्थ थी, देखिए ये था हमारे पास प्रॉपर्टी, इसमें माइनस एक्स कर रखा था, जो भी था फ़ंक्शन को एक बार प्लस करा एक बार माइनस एक्स कर दिया फ़ंक्शन के साथ, लेकिन इसमें क्या कर जो अपर लिमिट उससे माइनस एक्स कर दिया, ठीक है। यही सिंपल हमारा दो डिफरेंस है माइन प्रॉपर्टी फोर्थ और सिक्स्थ में। तो इसका क्वेश्चन के थ्रू मैं सॉल्व करने की कोशिश करना कि जीरो से टू पाई तक हमें इंटीग्रेशन करना है, तो सिंपली क्या cos five x d x. अब क्या कर सकता हूँ मैं कि जो प्रॉपर्टी इसके थ्रू मैं लगाने की कोशिश करूँगा कि प्रॉपर्टी ये है, सिंपली क्या होगा, ये इसका आधा हो गया यानी ज़ीरो से पाई हो जाएगा हमारा, ठीक है। कॉस एक बार एज it is लिख दूंगा डी एक्स, और क्या करूँगा दूसरे में कि जो भी था हमारा फ़ंक्शन उसे माइनस कर दूंगा। हमारा फ़ंक्शन क्या लिमिट क्या थी, upper limit two pi minus x. अब इसको क्या करूँगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। सिंपली क्या करूँगा, इंटीग्रेशन। अब क्या होगा, इसका क्या इतना हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो से पाई हो जाएगा cos five x d x. इसमें क्या होगा देखो टू पाई पे क्या होगा, कॉस सेम रहेगा, और ये कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है, क्वाड्रेंट में जा रहा है, कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है, ये क्वाड्रेंट फोर्थ में जा रहा है। क्वाड्रेंट फोर्थ में क्या होता है, कॉस पॉजिटिव होता है। सिंपली क्या करेंगे, ज़ीरो से पाई लिख दिया, cos two pi sorry cos x आ जाएगा हमारा एंगल, और इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि कितना हो गया, कॉस की पावर, कॉस की पावर कितना, कॉस की पावर फाइव, कॉस की पावर फाइव साथ में एक्स एक्स कितना हो जाएगा, यानी कि टू कॉस की power five x d x x को ज़ीरो से पाई बाई, यानी कि कॉस वन, एक बार कॉस की पावर फाइव थी, एक बार कॉस की पावर फाइव टू थी, ये क्या है टू फाइव आ गया, टू को मैंने बाहर लिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको और हाफ में कर सकता हूँ कि जो हमारा आई चल है इसको और मैं हाफ कर दूँगा, ठीक है। कि जो भी हमारा फंक्शन है सिंपली जो मेरा फंक्शन है कॉस तो टू हमारा था ही, जो भी हमारा फंक्शन है क्या करूँगा एज it is मैं लिख दूँगा। इसको क्या करना पड़ेगा, हाफ करना पड़ेगा, हाफ ये कर दिया हमने। फिर क्या करूँगा, ज़ीरो से पाई बाई टू कॉस के साथ क्या लिख दूँगा, ये पाई माइनस एक्स लिख दूँ, इसकी पावर क्या है फाइव है सिंपली। अभी देखिए क्या करना पड़ेगा मुझे कि जब मैं यहाँ पे देखिए जब मैं क्या करूँगा कि टू integration कहाँ से करना है, तो ज़ीरो से pi by two pi x d x, ठीक है। अब देखिए क्या होगा कि जो हमारा वो है इसको सॉल्व करने पे क्या होगा कि ये कितना आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा, यानी फंक्शन तो हमारा सेम रहेगा लेकिन ये हमारा माइनस में आ जाएगा, तो माइनस हमारा बाहर आ जाएगा, माइनस को मैं बाहर लेकर आ जाऊँगा, क्योंकि क्वाड्रेंट फर्स्ट में क्या होता है, क्वाड्रेंट फर्स्ट में कॉस क्वाड्रेंट ये कितना है, माइनस एक्स है, यानी कि पाई बाई एक्स है। पाई बाई एक्स में क्या आ जाता है, पाई बाई एक्स में कॉस नेगेटिव आ जाता है उस क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो सिंपली क्या वो नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो सिंपली कैंसिल आउट के जीरो हो जाएगा। और जब जीरो हो जाएगा तो integration की integration कितना हो जाएगा इसका, हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या था, दोनों पॉजिटिव बन गए थे, तो टू हमने ले लिया यहाँ पे, उसको फिर हमने हाफ करके सॉल्व करना है। यहाँ पे एक पॉजिटिव बन गया, एक नेगेटिव बन गया, तो सिंपली हमने क्या करा उसको कैंसिल आउट कर, कैंसिल आउट कर जीरो बन गया, और आई कि टू हमारा एज it is हमने उतार लिया था, ठीक है। जब टू उतार लिया तो जीरो से जब मल्टीप्लाई हो गया सिंपली कितना बन गया हमारा फंक्शन जीरो बन गया। तो इस वीडियो में हमने देखा कि प्रॉपर्टी बेस्ड फॉर्मूले और प्रॉपर्टी बेस्ड फॉर्मूले पिछले वीडियो में देखा था, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, thank you so much.